नेता प्रतिपक्ष पूर्व मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर जनजातीय क्षेत्रों के लोगों व जनजातीय क्षेत्रों के जनप्रतिनिधियों के प्रति द्वेष भावना और संकीर्ण मानसिकता रखते हैं और उन्होंने अपनी संकीर्ण मानसिकता का प्रमाण बतौर मुख्यमंत्री अपने कार्यकाल में लगातार प्रदर्शित किया और उन्होंने जिस प्रकार जनजातीय क्षेत्रों की अनदेखी की, वहाँ के जनप्रतिनिधियों को प्रताड़ित किया, उनका तिरस्कार हर मंच पे करने का प्रयास जयराम ठाकुर ने किया। इससे साफ स्पष्ट होता है कि जयराम ठाकुर और इनका संगठन जो बीजेपी है वो जनजातीय क्षेत्रों के लोगों के प्रति संकीर्ण और घटिया मानसिकता रखता है। और दुर्भाग्य का विषय है कि जयराम ठाकुर ने अपनी इसी संकीर्ण मानसिकता का प्रदर्शन, इसी घटिया मानसिकता का प्रमाण सदन के भीतर हो या फिर सदन के बाहर हो, जनजातीय क्षेत्रों के जनप्रतिनिधियों के प्रति एक अशोभनीय, लगातार जो अशोभनीय टिप्पणी की है उससे प्रमाणित की है। बीते कल आपने देखा होगा कि भाजपा विधायक दल ने मानसून सत्र से एक बार पुनः वाकआउट किया। मैं समझता हूं कि इस ऐतिहासिक मानसून सत्र के दौरान लगातार बीजेपी का प्रदर्शन शर्मनाक रहा है और जबकि हिमाचल लगातार त्रासदियों को झेल रहा है, ऐसे में विपक्ष का हर दिन आ, सदन से वाकआउट करना, मैं समझता हूं कि हिमाचल प्रदेश के लोगों के मुद्दों से कहीं ना कहीं बेईमानी है, उनके हित से बेईमानी है जो भाजपा ने की है। और हर दिन नए बहाने ढूंढकर केवल सदन से वाकआउट करना बीजेपी के गैर जिम्मेदाराना जो विपक्ष होने का प्रमाण प्रस्तुत करता है। श्री जयराम ठाकुर ने कल ये आरोप लगाया कि प्रदेश सरकार के राजस्व मंत्री जगत सिंह नेगी जी ने उनके साथ गलत व्यवहार किया, उनके साथ बदतमीजी की और ये वजह रही कि उन्होंने वाकआउट किया। असल बात ये नहीं था कि माननीय श्री जगत सिंह नेगी जी ने कल उनके साथ कोई बदतमीजी की है, लेकिन एक सुनियोजित राजनीतिक षड्यंत्र के तहत भाजपा विधायक दल और विशेषकर नेता प्रतिपक्ष ने सदन के भीतर राजस्व मंत्री के संबोधन के बीच में उन्हें उकसाने, उन्हें भड़काने और उन्हें आक्रोशित करने का प्रयास किया और ये एक सोची समझी राजनीतिक षड्यंत्र के तहत किया गया, क्योंकि कल सदन के भीतर प्रदेश सरकार एक प्रस्ताव ला रही थी जिसमें केंद्र सरकार से हिमाचल के लिए हिमाचल के साथ हो रहे भेदभाव और हिमाचल के लिए आर्थिक पैकेज देने की मांग की जानी थी। आप सब जानते हैं कि बीते वर्ष भी हिमाचल सदन में एक प्रस्ताव लाया गया जिसमें हिमाचल में हुई त्रासदियों को प्राकृतिक आपदा घोषित करने के लिए केंद्र सरकार को प्रस्ताव भेजा जाना था और जयराम ठाकुर और उनके उनके विधायक दल ने इस प्रस्ताव का समर्थन नहीं किया था। कल भी सदन के भीतर ये प्रस्ताव आना था। जयराम ठाकुर बतौर नेता प्रतिपक्ष उन्हें इस बात का इल्म था और ये जानते थे कि वो किसी भी सूरत में मोदी के लिए मोदी सरकार के खिलाफ जा रहे इस प्रस्ताव और जिसमें हिमाचल का हित छुपा हुआ था, हिमाचल में डिजास्टर के लिए मदद केंद्र से ली जानी थी और केंद्र द्वारा जिस प्रकार हिमाचल के साथ भेदभाव किया जा रहा है उसके विरोध में एक प्रस्ताव पारित होना था, जिस पे किसी भी सूरत में जयराम ठाकुर ये हिम्मत नहीं कर सकते थे कि उस पर अपनी सहमति देते। और इसलिए उन्होंने किसी भी सूरत में एक बहाना ढूंढना था कि सदन से वो वाकआउट कर जाते और इसलिए सुनियोजित तरीके से प्रदेश सरकार के लोकप्रिय राजस्व बागवानी एवं जनजातीय विकास मंत्री श्री जगत सिंह नेगी जी को टारगेट किया, उन्हें उकसाया, उन्हें आक्रोशित किया, उन्हें प्रवोक किया कि वो आक्रोशित हो जाएं और भड़क जाएं। और इस प्रकार जयराम ठाकुर ने उन्हें अपने साजिश के तहत फंसाया। और जिस प्रकार की भाषा का प्रयोग माननीय राजस्व मंत्री के संबोधन के दौरान जयराम ठाकुर ने किया, ये आदमी क्या बकवास कर रहा है, मैं खड़ा हूं क्या कर लेगा, मैं समझता हूं ये संसदीय भाषाएं नहीं है। संसद के सदन के भीतर मैं समझता हूं हर एक माननीय विधायक बराबर है और एक कैबिनेट मंत्री के प्रति नेता प्रतिपक्ष का ये व्यवहार उनके मानसिकता को दर्शाता है, उनके पार्टी की मानसिकता को दर्शाता है कि वो कहीं ना कहीं जनजातीय क्षेत्र के लोगों को, जनजातीय क्षेत्र के जनप्रतिनिधियों के प्रति हीन भावना रखते हैं। और इसी हीन भावना से ग्रस्त जयराम ठाकुर ने इस तरह की भाषा का प्रयोग किया, माननीय राजस्व मंत्री को उकसाने का प्रयास किया और इस प्रस्ताव से कन्नी काट लिया, हाथ खींच लिए, जो हिमाचल हित से जुड़ा प्रस्ताव था। और आए दिन विपक्ष का सदन के सदन से वाकआउट कर जाना, मैं समझता हूँ हिमाचल का दुर्भाग्य है कि हिमाचल का विपक्ष आज जनता के मुद्दों से हाथ खींच रहा है, जनता के मुद्दों से उसका कोई सरोकार नहीं रह गया है।